आप सभी का Super Concept Classes में स्वागत है। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को class 12th English core के Model Set 2 का कंप्लीट सॉल्यूशन कराने वाला हूं। देखिए, मैंने Model Set 1 का एक केवल सॉल्यूशन कराया था, लेकिन आप लोगों का बहुत ही ज़्यादा कमेंट्स आ रहा था कि सर Model Set 2, 3, 4, 5 हर एक को करा दीजिए। तो चलिए सर, आप लोगों का कमेंट एकदम सराखों पर हर एक चीज़ को मैं करा दूंगा और बहुत ही सिंपल और ईजी लैंग्वेज में कराऊंगा। देखिए यहाँ पर क्या होने वाला है, आपको जो सॉल्यूशन मिलेगा ना यहाँ पर, तो सबसे पहले तो मैं यहाँ पर आपको इंग्लिश से आंसर बता दूंगा, फिर हिंदी से जो उसका मीनिंग होगा ना, नीचे यहाँ पर मैंने हर एक चीज़ को लिख दिया है। इससे क्या हुआ, देखिए मुझे तो टाइम तो बहुत ज़्यादा लग गया, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, आप लोगों को अच्छे तरीके से समझ में आए। और जब आप लोग इस चीज़ को देखेंगे ना तो हर एक चीज़ यहाँ पर क्लियर हो जाएगा। जो passage होगा, लेटर होगा, नोटिस होगा, ये सबको हम लोग ट्रिक से देखेंगे और बाद बाकी जो होगा क्वेश्चन आंसर उसको बहुत ही सिंपल और ईजी तरीके से समझेंगे। तो चलिए एक एक करके स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं passage. तो देखिए यहाँ पर एक passage दिया गया है, जैसे कि आप लोग देख लीजिए, और passage का मैंने आप लोगों को एक ट्रिक भी दे दिया है, आप लोग उस ट्रिक को देख लीजिए, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा कि passage से आपको आंसर किस प्रकार से ढूंढना है। बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने बताया है, हर एक passage को वहां पर मैंने डिस्कस किया था आप लोगों के साथ, तो आप लोग देख लीजिएगा उस वीडियो को। तो चलिए यहाँ पर सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, क्वेश्चन देखते हैं। तो ये passage का फंडा ही होता है कि सबसे पहले आप लोग क्वेश्चन देखिए कि क्या क्या क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। तो देखिए सबसे पहला बात यहाँ पर लिखा है कि एनी फाइव, यहाँ पर आपको मात्र पांच ही क्वेश्चंस का उत्तर देना है। लेकिन यहाँ पर मैं आपको टोटल क्वेश्चंस का आंसर बताऊंगा, लेकिन यहाँ पर सात में से मात्र आपको पांच ही क्वेश्चन का आंसर देना है। तो चलिए देखते हैं। देखिए हमारे पास जो सबसे पहला जो क्वेश्चन है क्या है, क्वेश्चन नंबर वन कि when and where did the earliest recorded watermelon harvest take place. देखिए आपको मीनिंग आता है नहीं आता है, गोली मारिए, ठीक है। ट्रिक का फंडा क्या होता है कि अगर आपको इंग्लिश नहीं भी आता है ना, तब भी आप लोग आंसर को ढूंढेंगे। कैसे ढूंढेंगे तो देखिए बात को समझिए। यहाँ पर ये जो लाइन है, इस लाइन में देखिए आप लोग जो जो चीज़ देख पा रहे हैं, इस चीज़ को आप लोग यहाँ पर अच्छे तरीके से देखिए समझिए। यहाँ पर होयन ये तो क्वेश्चन वर्ड है, ये होयर ये भी क्वेश्चन वर्ड है, इसको दोनों को छोड़ दीजिए, ठीक है। यहाँ पर वाटरमेलन है, एक्चुअल में जो passage है ये वाटरमेलन पर ही बेस्ड है, इसको भी छोड़ दीजिए। अब देखिए यहाँ पर ईयर लिस्ट है, रिकॉर्डेड है, हार्वेस्ट है, टेक प्लेस है, ये सब चीज़ आप लोग यहाँ पर देखिए और आपको passage में ये सब जो वर्ड है ना आपको जरूर से जरूर मिलेगा और वहीं से होगा हमारा शुरू होगा हमारा आंसर यानी कि उत्तर। तो चलिए देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर जैसे कि यहाँ पर आप लोग अच्छे तरीके से देख लीजिए सर, पहले ही मैं आपको बार बार बता रहा हूँ, रिकॉर्डेड, ईयर लिस्ट, हार्वेस्ट, ये सब कोई ना कोई चीज आपको passage में जरूर से जरूर मिलेगा। अगर हम लोग passage को अगर यहाँ पर ध्यान से देखेंगे तो साफ साफ आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर रिकॉर्डेड लिखा हुआ है। तो ये जो रिकॉर्डेड लिखा हुआ है, ये जो लाइन होगा पूरा होगा। तो देखिए लाइन कहाँ से शुरू हो रहा है, ये जो लाइन है यहाँ से शुरू हो रहा है, यहाँ से शुरू हो रहा है, ठीक है। ये लाइन यहाँ से शुरू हो रहा है और खत्म कहाँ पर हो रहा है देख लीजिए, कहाँ पर फुल स्टॉप है, कहाँ पर फुल स्टॉप है, देख लीजिए यहाँ पर आपका फुल स्टॉप है। बात क्लियर हुआ।
एक्चुअली यहाँ पर कॉमा है, आप चाहे तो इसको भी लिख सकते हैं या फिर डायरेक्ट आप दो से भी लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप चाहे तो यहाँ से लिखिए या फिर यहाँ से लिखिए, कोई मतलब नहीं, आपका सही हो जाएगा। तो यहाँ से लेकर पूरा ये सब जो होगा ये सब आपको लिख देना है। हमने यहाँ पर रिकॉर्डेड को देखा, बस हमारा काम बन गया, ठीक है। ऐसे आपको आंसर लिखना पड़ेगा। अभी मैं आपको आंसर लिखकर भी बताऊंगा कि आपको किस प्रकार से क्या लिखना है, कैसे लिखना है, हर एक चीज को बताऊंगा। आगे चलिए, आगे देख लीजिए। अगला जो क्वेश्चन है और क्वेश्चन नंबर टू जो है इसको भी देखिए अच्छे तरीके से, ट्रिक से बनाएंगे, मीनिंग नहीं समझना है, हर एक चीज हो जाएगा। क्या है, why was watermelon placed in burial chambers, ये तो हमारा क्वेश्चन वर्ड है, मारिए गोली। वाटरमेलन है, मारिए गोली। यहाँ पर ब्यूरियल है, चैम्बर्स है, कुछ ना कुछ आपको तो passage में जरूर से जरूर मिल जाएगा। तो चलिए देख लेते हैं passage में। अगर आप लोग यहाँ पर passage को ध्यान से देखेंगे, देखिए यहाँ पर साफ साफ ब्यूरियल दिख रहा है। ये लाइन शुरू कहाँ से हो रहा है, तो अगर आप लोग देखेंगे तो ये लाइन जो है यहाँ से शुरू हो रहा है, the fruit से शुरू हो रहा है। खत्म कहाँ पर हो रहा है, तो खत्म हो रहा है यहाँ पर, ठीक है। यानी आप लोग यहाँ से शुरू करिए और इसको आप लोग यहाँ तक लिख दीजिए, आपका काम बन जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू का आंसर कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है। ऐसे ही आपको करना है, बहुत ही सिंपल है, ठीक है। चलिए आगे देखिए, क्वेश्चन नंबर थ्री को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री यहाँ पर क्या है कि what is the opinion of the American Heart Association about the fruit. देखिए सर यहाँ पर अमेरिकन हार्ट एसोसिएशन इतना बड़ा यहाँ पर आपको क्लू मिल जाता है, आप लोग passage में इस चीज़ को आसानी से ढूंढ सकते हैं। अगर आप लोग देखेंगे ना तो अमेरिकन हार्ट एसोसिएशन आपको साफ साफ दिखेगा passage में, देख लीजिए यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है कि अमेरिकन हार्ट एसोसिएशन। क्लियर हो गया। अब ये जो लाइन है कहाँ तक जा रहा है देख लीजिए, तो ये लाइन यहाँ तक जा रहा है, मतलब यहाँ तक आपको लिखना है। शुरू कहाँ से करना है, आप चाहे तो यहाँ से शुरू कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप चाहे तो यहाँ से शुरू कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ से शुरू करेंगे तब भी आपका सही हो जाएगा, यहाँ से शुरू करेंगे तब भी आपका सही हो जाएगा, ठीक है सर। ऐसे ही लिखना है आपको हर एक क्वेश्चन का आंसर। चलिए आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पर। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर क्या है कि what is the role of lycopene in this fruit. यहाँ पर लाइकोपिन का क्या रोल है यहाँ पर आपको बताना है, क्या भूमिका है एक्चुअल में। तो लाइकोपिन आपको ढूंढना पड़ेगा। देखिए साफ साफ यहाँ पर लाइकोपिन दिख रहा है, ये स्टार्ट कहाँ से हो रहा है, ठीक है। तो देख लीजिए ये जो लाइकोपिन है, देखिए यहाँ पर तो फुल स्टॉप है, मतलब यहीं से शुरू हो रहा है, लाइकोपिन से ही शुरू हो रहा है। कहाँ तक चलेगा तो देखिए यहाँ पर फुल स्टॉप है, मतलब यहाँ तक आपको लिख देना है, यहाँ से लेकर यहाँ तक आप लोग लिखिए, इस क्वेश्चन का भी आंसर हो गया, ठीक है। देखिए कितना सिंपल है, passage से आंसर ढूंढना बहुत ही सिंपल होता है। चलिए आगे चलते हैं। वीडियो का लेंथ भले ही थोड़ा बड़ा होगा लेकिन आप लोग वीडियो पर बने रहिए, हर एक चीज समझ में आएगा। लाइकोपिन वाला हो गया। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, what did Harvard University find in watermelon. देखिए यहाँ पर हार्वर्ड यूनिवर्सिटी जो है ये चीज आपको passage में ढूंढना पड़ेगा। तो चलिए सर ढूंढ लीजिए, बहुत ही सिंपल तरीके से आपको इजी वे में मिल जाएगा जो भी है। यहाँ पर देख लीजिए, तो यहाँ पर हार्वर्ड यूनिवर्सिटी साफ साफ दिख रहा है। ये स्टार्ट कहाँ से हो रहा है, तो ये स्टडी से स्टार्ट हो रहा है, तो यहाँ से आपको शुरू करना पड़ेगा। Full stop, last full stop देखिए कहाँ पर है, कहाँ पर है, कहाँ पर है, कहाँ पर है, यहाँ पर है। तो यहाँ तक आपको लिख देना है, यहाँ से लेकर यहाँ तक आप लोग लिखिएगा, आपका काम बन जाएगा, ठीक है। ऐसे ही आपको आंसर्स को लिखने हैं, रटने का जरूरत नहीं है। कोई यूट्यूबर आपको रटा रहा है तो रटिए मत, समझिए, ठीक है।
ट्रिक को समझिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है कि what medicinal properties of watermelon, ठीक है, जो भी होगा पढ़ लीजिएगा। देखिए यहाँ पर एक क्लू आपको मिल रहा है चाइनीज, यानी कि चाइना के बारे में बात हो रहा है। ऐसे बहुत सारा क्लू है, अगर आप लोग देखेंगे आपको बहुत सारा मिल जाएगा। तो चाइना के बारे में बात हो रहा है, अगर आप लोग passage को देखेंगे साफ साफ आपको चाइना देखने को मिल जाएगा। देख लीजिए यहाँ पर इन चाइना लिखा हुआ है, आप देखिए यहाँ से स्टार्ट करिए और पूरा का पूरा लिख दीजिए, ठीक है, पूरा का पूरा हो जाएगा। देखिए ये सब भी आपका क्लू में है, फिजिशियंस ये सब वगैरह वगैरह है, ठीक है। आप क्या करिए पूरा इसको यहाँ से यहाँ तक लिख दीजिए, आपका ये हो जाएगा इसका राइट आंसर, ठीक है सर, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आगे चलिए, आगे देखिए जो कि हमारा लास्ट क्वेश्चन है, question number seven, question number seven हमारा लास्ट क्वेश्चन है। देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन क्या है कि for what are watermelon seeds used. देखिए सीड्स है, यानी वाटरमेलन का जो सीड्स है, जो बीज है, उसका क्या यूज है, क्या उपयोग है, ठीक है। तो सीड्स के बारे में यहाँ पर बात कर रहा है। तो सीड्स देखिए passage में सीड्स अगर आप लोग देखेंगे तो passage में आपको सीड्स जरूर से जरूर मिल जाएगा। तो चलिए देख लेते हैं passage में सीड्स कहाँ पर है। तो देखिए passage में दो जगह पर सीड्स है, यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है। तो इसको यहाँ से शुरू करिए, यहाँ पर खत्म कर दीजिए, क्योंकि ये भी सीड्स आ गया और ये भी सीड्स आ गया, ठीक है। यहाँ से लेकर यहाँ तक इसको लिखिए, आपका आंसर हो गया, ठीक है सर। बहुत ही सिंपल था, कितना सिंपल फंडा था, आप लोग देख लीजिए। passage को ढूंढना शायद आज तक आपको ऐसा कोई नहीं बताया होगा, आपने शायद मॉडल पेपर देखा होगा, बहुत सारे चैनल का देखा होगा, लेकिन सर ऐसा नहीं बताया होगा, ठीक है। तो क्वेश्चन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर वन मैंने लिख दिया, इसका आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए। क्वेश्चन नंबर टू का भी आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्वेश्चन नंबर थ्री का भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्वेश्चन नंबर फोर का भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और चीज़ मैंने वहाँ पर जो आपको बताया है यहाँ पर मैंने आंसर के तौर पर लिख दिया है। ये सब का आप लोग फटाफट स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। आगे चलते हैं, आगे देख लेते हैं। आगे देखिए फोर तक तो आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, अब फाइव सिक्स और सेवन का स्क्रीनशॉट फटाफट ले लीजिए, फाइव का, सिक्स का, सेवन का। ये सब समझाना कुछ भी नहीं है, मैंने आपको समझा दिया कि आपको आंसर किस प्रकार से ढूंढना है, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो फटाफट आप लोग स्क्रीनशॉट लीजिए और आप अपने पास रख लीजिए। चलिए आगे चलते हैं, आगे देखते हैं। आगे अब स्टार्ट हो जाएगा, देखिए कुछ इस प्रकार से स्टार्ट होगा। तो यहाँ पर सबसे पहले स्टार्ट हो जाता है सेक्शन बी। सेक्शन बी में यहाँ पर देखिए हमें तीन क्वेश्चंस दिया गया है और मात्र दो का ही आंसर देना है, एनी टू, एनी टू मतलब दो का ही यहाँ पर हमें आंसर देना है। क्वेश्चन नंबर एट यहाँ पर क्या बोल रहा है देखिए, यहाँ पर एक्चुअल में क्वेश्चन नंबर एट जो है नोटिस है, नोटिस यहाँ पर एक नोटिस लिखना है। क्वेश्चन नंबर नाइन यहाँ पर क्या है, तो क्वेश्चन नंबर नाइन यहाँ पर write a letter to the editor, मतलब एडिटर के पास एक पत्र लिखना है, पत्र है। क्वेश्चन नंबर टेन यहाँ पर क्या है, देखिए क्वेश्चन नंबर टेन यहाँ पर राइट ए रिपोर्ट, यहाँ पर एक रिपोर्ट दिया गया है। तो देखिए नोटिस का एक ट्रिक होता है, रिपोर्ट का भी एक ट्रिक होता है, लेटर का भी एक ट्रिक होता है। ट्रिक करिएगा ना, एक एक करके ट्रिक है, आप दुनिया के किसी भी लेटर, नोटिस और रिपोर्ट को लिख सकते हैं। तो मैंने आपको नोटिस का और लेटर का ट्रिक बता दिया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप जाइए वहां से देख लीजिए। देखिए रिपोर्ट का भी ट्रिक मैं आपको बहुत ही जल्द बता दूंगा, ट्रिक से कीजिएगा सर बहुत ही सिंपल होगा। तो इसका थोड़ा सा आप लोग इंतजार कर लीजिएगा, इसको मैं ट्रिकी कंसेप्ट से आप लोगों को बता दूंगा। आप लोगों का कमेंट्स आया था कि सर एक वीडियो बनाइए जिसमें आप लोग पांचों के पांचों सेट का नोटिस, लेटर और रिपोर्ट को बता दीजिए, बिल्कुल बता दिया जाएगा, बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए। तो इसका थोड़ा सा इंतजार करिए, हो सके कल तक मैं इस चीज़ों को खत्म कर दूंगा। लेटर तो मैंने खत्म कर दिया है, नोटिस भी एक दिन लाइव में आकर बताया था, लेकिन नोटिस को मैं और एक दिन आप लोगों को बताऊंगा ऐसे रिकॉर्डेड वीडियो देखकर, और रिपोर्ट वाला ट्रिक भी मैं आप लोगों के लिए जल्दी ही लेकर आऊंगा। तो सर इसके लिए थोड़ा सा इंतजार कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं।
अब आगे देखिए यहाँ पर जो हमारा स्टार्ट होगा सेक्शन सी स्टार्ट होगा। अब सेक्शन सी जो है ना, सेक्शन सी में कुल मिलाकर सात ठो प्रश्न है और सात ठो में से मात्र आपको पांच ही प्रश्न का उत्तर देना है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, क्वेश्चन नंबर बारह है, क्वेश्चन नंबर तेरह है, आगे फिर आपको मिल जाएगा क्वेश्चन नंबर चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, ठीक है। देख लीजिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर क्या है, चौदह है, पंद्रह है, सोलह है, सत्रह है। यहाँ पर तो मात्रा में पांच ही क्वेश्चंस का उत्तर देना है, लेकिन हम लोग अभी फिलहाल हर एक क्वेश्चंस के आंसर को देखेंगे और बहुत ही सिंपल तरीके से समझेंगे। फिर यहाँ पर देखिए सेक्शन डी स्टार्ट हो जाएगा, जहाँ पर यहाँ पर देखिए एक्चुअल में दो क्वेश्चंस है और दो में से मात्र हमें एक ही क्वेश्चन का आंसर देना है, लेकिन यहाँ पर मैं आपको दोनों के दोनों क्वेश्चन का आंसर बताऊंगा। तो चलिए एक एक करके स्टार्ट करते हैं और हर एक क्वेश्चन के आंसर को बहुत ही सिंपल तरीके से और ईजी तरीके से समझते हैं। देखिए जिस चीज़ का मैं जिक्र कर रहा था कि आपको यहाँ पर हिंदी से भी देखने को मिलेगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या कह रहा है, What did the peasants pay the British landlords as rent. देखिए यहाँ पर जो पेजेंट्स है इसका माने हो जाता है किसान, ठीक है। अगर हम लोग बात करें आज़ादी से पहले का, तो उस टाइम हमारा देश जो था ना वह अंग्रेजों के चुंगल में था, मतलब अंग्रेज उस टाइम हमारे देश पर शासन करते थे। और अंग्रेज क्या करते थे, जो भी हमारा लैंड होता था, जो जमीन होता था, उसको हड़प लेते थे और उस पर कब्जा कर लेते थे और वह खुद उसका मालिक बन जाता था, यानी ब्रिटिश लैंडलॉर्ड्स उस टाइम होते थे। और यहाँ पर ये जो क्वेश्चन है साफ साफ इसमें बोला जा रहा है कि किसानों ने ब्रिटिश जमींदारों को लगान के रूप में क्या भुगतान किया, यानी क्या पे किया, आपको बताना है। तो देखिए सर, उस टाइम पर अगर बात किया जाए ना तो उस टाइम इंडिगो का खेती होता था। इंडिगो जिसको हम लोग बोलते हैं नील, क्या बोलते हैं, नील। तो यहाँ पर जो किसान थे ना, किसान, और किसान क्या करते थे, ब्रिटिश लैंडलॉर्ड्स को क्या देते थे, तो इंडिगो देते थे, यानी कि नील देते थे। और चीज यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है कि द, यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर लिखा है कि the peasants paid the British landlords indigo as rent, मतलब रेंट के रूप में उन्हें क्या देते थे, तो इंडिगो देते थे। फिर आगे क्या है, देखिए बात को समझिए कि what did the British now want, उसके बाद यहाँ पर क्या है कि इसके बदले अंग्रेज और क्या चाहते थे। देखिए सर, अगर बात अगर मतलब यहाँ पर अगर कहा जाए ना तो बात यहाँ पर बहुत ही सिंपल है। एक्चुअल में क्या है, तो यहाँ पर पहले तो इंडिगो का खेती होता था, फिर क्या करता है देखिए जो जर्मनी है, जर्मनी क्या करता है, आर्टिफिशियल इंडिगो बना लेता है, यानी कि कृत्रिम, मतलब खुद से ही बना लेता है इंडिगो को। और ये जो बात है, इस बात का भनक ब्रिटिश सरकार को लग जाता है कि भाई जर्मनी ने मतलब इंडिगो का निर्माण कर लिया है। तो ब्रिटिश सरकार ने क्या सोचा कि अब इतना झंझट कौन करेगा, लफड़ा कौन करेगा, तो वह क्या करता है देखिए यहाँ पर मतलब जो भारतीय जो किसान थे, कुछ मतलब यहाँ पर कुछ मतलब पढ़े लिखे थे, कुछ अनपढ़ भी थे, उन लोगों को क्या बोलता था, मतलब देखिए पहले के टाइम में क्या होता था कि जो मतलब किसान थे ना, उनका मतलब जो खेत होता था पंद्रह प्रतिशत खेत पर नील का खेती करना पड़ता था और वह नील देना पड़ता था किनको, तो ब्रिटिश को, मतलब ब्रिटिश लैंडलॉर्ड्स को। अब देखिए यहाँ से क्या होता था, जब नील का खेती किया जाता था खेत भी बर्बाद हो जाता था।
तो जब लोगों को बोला गया कि नहीं यह जो 15% का जो पहले मुद्दा था, जो तुम्हें जो नील हमें देना पड़ रहा था, अब ये नहीं देना पड़ेगा, नील उपजाना ही नहीं है तुम लोगों को। तो यहाँ से किसान भी खुश आ जाते हैं, चलो भाई ये तो एक अच्छी बात है। लेकिन उनको पता नहीं था कि यहाँ पर और एक चाल हो चुका है, और ये चाल क्या है, उन्हें यहाँ पर मनी देना पड़ेगा। क्या देना पड़ेगा? मनी, ठीक है, मुआवजा के रूप में उन्हें क्या देना पड़ेगा? मनी देना पड़ेगा, पैसा देना पड़ेगा। तो वही चीज यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है कि so the British landlords wanted money as compensation, यानी कि मुआवजा के रूप में उन्होंने मनी का मांग किया, पैसा का मांग किया, for being released from the 15% arrangement, यानी जो उन लोगों का 15% का जो सिस्टम था उसके बदले उन्होंने क्या मांग लिया यहाँ पर, यहाँ पर मनी मांग लिया, पैसा मांग लिया। अब देखिए यहाँ पर भले क्वेश्चन नहीं दिया गया, लेकिन यहाँ पर मैंने क्वेश्चन खुद से ऐड कर दिया है। ये जो क्वेश्चन है आप लोग इंग्लिश इसको बोल सकते हैं कि what would be the impact of synthetic indigo on the prices of natural indigo. इसका माने क्या हो गया, देखिए पहले तो प्राकृतिक नील होता था यानी कि नेचुरल इंडिगो होता था, और जब जर्मनी ने कृत्रिम नील यानी कि आर्टिफिशियल इंडिगो का जब निर्माण कर दिया तो उस टाइम प्राइस में क्या इफेक्ट हुआ। तो देखिए साफ साफ लिखा गया है। तो यहाँ पर बात सिंपल है सर, जब हमारा कृत्रिम नील बन गया यानी कि आर्टिफिशियल बन गया तो प्राकृतिक नील का डिमांड भी घट जाएगा और उसका रेट भी डाउन हो जाएगा। तो वही चीज यहाँ पर लिखा गया है कि the prices of natural indigo would go down due to the synthetic indigo. मतलब जो जब यहाँ पर सिंथेटिक इंडिगो आ जाता है, कृत्रिम इंडिगो आ जाता है, तो जो नेचुरल इंडिगो था उसका दाम, उसका जो रेट है वो घट जाता है। ऐसे चीज यहाँ पर साफ साफ लिखा गया है। फिर क्वेश्चन नंबर 12 यहाँ पर क्या है कि what gift did the pedlar leave for Idla and why was she happy to see it. देखिए यहाँ पर क्या बोला जा रहा है कि पेडलर ने इडला के लिए क्या उपहार छोड़ा और वह इसे देखकर खुश क्यों, मतलब खुशी क्यों हुई, मतलब खुश हो जाता है एक्चुअल में क्यों होता बताना है आपको। तो देखिए साफ साफ है कि the pedlar had gone leaving behind a little package for Idla. मतलब वहां पर क्या होता है, यहाँ पर जो पेडलर है वो इडला के लिए एक छोटा सा प्यारा सा गिफ्ट छोड़ के जाता है एज ए क्रिसमस गिफ्ट, ठीक है, क्रिसमस उपहार के रूप में एक छोटा सा यहाँ पर गिफ्ट छोड़ के जाता है। It contained a small rat trap. देखिए उसमें क्या था, एक रैट ट्रैप था, यानी कि उसमें मतलब चूहा पकड़ने वाला जो होता है ना जाल टाइप का, मतलब चूहा जाल था अगर एक्चुअल में कहा जाए। एंड थ्री क्या है, व्रिंकल्ड टेन कर्नर नोट्स। और यहाँ पर देखिए क्या है, तीन झुर्रीदार दस कर्नर नोट थे। The letter had words of praise for Idla's kindness and hospitality, ठीक है। She was happy to see the gift which was a reward of his goodness. देखिए क्या है कि पत्र भी लिखा था, मतलब उसमें पत्र भी था, तो पत्र में इडला की दया और आतिथ्य के लिए प्रशंसा के शब्द थे। वह उपहार देखकर खुश हुई जो उसकी अच्छाई का प्रतिफल था। एक्चुअल में बात यहाँ पर देखिए सिंपल है, यहाँ पर क्या होता है, जो पेडलर था ना एक चोर था, जब इडला उनको आश्रय देता है तो वहां पर पेडलर खुश हो जाते हैं। बस यहाँ पर ऐसे लिखा गया है, बस इसको आप लोग नोट डाउन करिए। हिंदी इंग्लिश मैंने दोनों से लिख दिया ताकि आपको पढ़ने में सुविधा हो, ठीक है। चलिए आगे देखिए, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर तेरह देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह क्या है, Did Sophie really meet Danny Casey? देखिए यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, क्या सोफी सच में डेनी केसी से मिली थी, यहाँ पर ये बात बोला गया। Why didn't Sophie want Jancy to know about her story with Danny? ठीक है, क्या है कि क्या सोफी क्यों नहीं चाहती थी कि जानसी को डैनी के साथ उसकी कहानी के बारे में पता चले। देखिए यहाँ पर बात सिंपल है, क्या है कि देखिए पहला बात जो ऊपर वाला जो क्वेश्चन है, पहले ऊपर वाले क्वेश्चन का हम लोग आंसर यहाँ पर देते हैं। क्या है कि यहाँ पर देखिए क्या कि क्या सोफी सच में डैनी केसी से मिली थी, तो सर यहाँ पर नहीं मिला था, नो, ठीक है, no. Sophie really didn't meet Danny Casey, मतलब वह वास्तव में नहीं मिला था, तो नहीं, सोफी वास्तव में डेनी केसी से नहीं मिली थी, वो चीज़ है। She only pictured him in her imagination, मतलब वह मतलब उसके बारे में सोचा था, सपना देखा था, कल्पना किया था, बस सही बात है। उसने उसे केवल अपनी कल्पना में चित्रित किया, मतलब एक्चुअली सपना देखा था। In fact she was dreaming him to come, ठीक है, दरअसल वह उसके वह उसके आने का सपना देख रही थी, मतलब वो सपना देख रही थी कि भाई वो आ रहा है, ठीक है, वो चीज़ है। But to her disappointment he didn't come. Sophie didn't want Jancy to know about her क्या है encounter with Danny because she feared that Jancy would spread her story to the whole neighbourhood. देखिए एक्चुअल बात क्या है, लेकिन निराश होकर वह नहीं आया। सोफी नहीं चाहती थी कि जानसी को डैनी के साथ उसकी मुठभेड़ के बारे में पता चले, क्योंकि उसे डर था कि जानसी उसकी कहानी पूरे पड़ोस में फैला देगी। सर पड़ोस वाला यहाँ पर मुद्दा उठ जाता है। इस आंसर को आप लोग लिखिए सर, बहुत ही सिंपल है, मैंने आपको समझा भी दिया और साथ ही साथ हिंदी मीनिंग भी सामने है, आप लोग और अच्छे तरीके से बाद में भी समझ सकते हैं, कोई जरूरत नहीं है कि आप अभी समझिए, बाद में भी समझिए, कोई प्रॉब्लम कोई इशू ही नहीं है, तो क्या मतलब है यहाँ पर। देखिए आगे क्या क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या है कि what makes human beings love life in spite of troubles and sufferings according to the poet of a thing of beauty. देखिए जो यहाँ पर कविता है, मतलब कविता है जो मतलब यहाँ पर पोएम है एक ए थिंग ऑफ ब्यूटी, ठीक है। यहाँ पर जो कवि है, कवि क्या बोल रहे हैं, कवि के अनुसार मुसीबतों और कष्टों के बावजूद मनुष्य को जीवन से प्यार करने का क्या कारण है। देखिए एक्चुअल में जीवन से प्यार इसीलिए करते हैं, देखिए यहाँ पर एक्चुअल में क्या जो हमारा देखिए जो हमारा वातावरण है, कितने अच्छे मतलब मतलब प्रकृति का कितना अच्छा नज़ारा है, ये सब चीज़ देख के ही मतलब उनके मन में आस जगता है, अपना जो जिंदगी है उससे प्यार करते हैं। वही चीज़ यहाँ पर साफ साफ लिखा गया, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर लिखा गया है। तो देखिए यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है कि human beings love life in spite of troubles and sufferings because of the existence of several natural and beautiful things around them. जैसे कि मैंने आपको बताया कि चारों ओर क्या है, ब्यूटीफुल थिंग्स है, यानी कि सुंदर सुंदर वस्तुएं हैं। यहाँ पर जो नेचुरल है, जो प्राकृतिक है, बहुत ही सुंदर है। These things of beauty never fade, they give joy and optimism to human mind and thus Help in overcoming और bearing the troubles and sufferings. देखिए सर, अगर आप लोग बात करेंगे इसके हिंदी मीनिंग का, तो यहाँ पर नीचे में मैंने हिंदी मीनिंग भी लिख दिया है, जो कि आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं और समझ सकते हैं। देखिए साफ साफ यहाँ पर लिखा गया है कि मनुष्य अपने चारों ओर कई प्राकृतिक और सुंदर चीज़ों के अस्तित्व के कारण परेशानियों और कष्टों के बावजूद जीवन से प्यार करता है। खूबसूरती की ये चीज़ें कभी फीकी नहीं पड़ती, ये मानव मन को आनंद और आशावाद देते हैं और इस प्रकार मुसीबतों और कष्टों पर काबू पाने या सहन करने में मदद करते हैं। लिख लीजिएगा, बहुत ही सिंपल और अच्छा इसका आंसर है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर 15 यहाँ पर क्या दिया गया है, तो क्वेश्चन नंबर 15 के what is the childish longing the poet refers to the to in the poem a road side stand, why is it vain. A road side stand कविता में कवि किस बचकानी लालसा का उल्लेख करता है, यह व्यर्थ क्यों है। देखिए जो वी ए आई एन है इसका मान होता है व्यर्थ, ठीक है, व्यर्थ क्यों है आपको यहाँ पर बताना है, व्यर्थ यानी बेकार, ठीक है सर। देखिए बात को समझिए, यहाँ पर रोड साइड स्टैंड माने क्या हो जाता है कि रोड साइड में कोई यहाँ पर एक ढाबा लगा है, छोटा मोटा दुकान लगाया गया है। देखिए एक्चुअल में यहाँ पर इसका जो आंसर होगा एक्चुअल में बोल क्या रहा है, देखिए बात को समझिए। देखिए जैसे कि जो कारें होती है ना, मान के जो, जो कार है ना, ये छोटे मोटे ढाबे पर आके कभी भी नहीं रुकती है। अगर रोड साइड में कोई ढाबा है तो नहीं रुकेंगे। तो यहाँ पर ये जो ढाबा जो भी खोले हैं, जो यहाँ पर जो रोड साइड स्टैंड जो भी है, जो ये खोला गया है, यहाँ पर जो ये जो मतलब जो भी रहेंगे, ये क्या सोचते हैं कि कोई ना कोई कस्टमर आएंगे, कोई ना कोई कस्टमर आएंगे, गाड़ी से उतरेंगे, हमारी दुकान में आएंगे। लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं होता है। वो एक्चुअल में जो कार होते हैं वहाँ पर या तो ब्रेक मारने के लिए रोकते हैं, या फिर कुछ एड्रेस पूछने के लिए रोकते हैं, या फिर गैस वगैरह भरने के लिए रोकते हैं। लेकिन जो यहाँ पर जो भी मतलब ये जो रोड साइड स्टैंड का जो भी मतलब यहाँ पर कोशिश होता है, सारा का सारा व्यर्थ होता है। ये चीज़ यहाँ पर लिखा गया है। तो देखिए लिखा गया कि the poet thinks that the person who are क्या है running the road side stand suffer from a childish longing, ठीक है। They are always accepting customers and waiting for their क्या है प्रोस्पेक्टिव कस्टमर्स। यहाँ पर वो ये कि ग्राहकों का वो राह देखता है। They keep their windows open in attract them, वो अपने मतलब जो भी मतलब यहाँ पर विंडोज है, जो खिड़कियां हैं, उसको भी खोल के रखता है। They become sad when no one turns up, they are always waiting to waiting to hear the squirrel of brakes. यहाँ पर यहाँ पर आके या तो ब्रेक मारते हैं, the sound of a stopping car, but all their efforts go in vain, यानी जो सारी कोशिशें होती है सारे के सारे व्यर्थ बेकार है, कोई काम का नहीं है। यहाँ पर ऐसी बताया गया है। देख लीजिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 16 क्या है कि when did Bama first come to know about the social क्या है discrimination faced by the people of her community, यानी बामा को पहली बार अपने समुदाय के लोगों द्वारा झेले जा रहे सामाजिक भेदभाव के बारे में कब पता चला। देखिए सर बात बहुत सिंपल है, जो बामा है ना, बामा क्या है, थर्ड स्टैंडर्ड में पढ़ने वाली एक मतलब यहाँ पर लड़की है, ठीक है, एक लड़की है, मतलब थर्ड स्टैंडर्ड में ये पढ़ती है।
एक बार क्या होता है, वह मतलब स्कूल से घर आ रही थी तो रास्ते में क्या देखते हैं कि एक मतलब कोई व्यक्ति है, मतलब उनसे बड़े हैं, तो क्या करते हैं हाथ में मतलब कुछ खाने का सामान लाता है और जो मतलब उसका जो होता है ना, जैसे कि जो डोरी होता है, डोरी पकड़े हुए है, उसको स्पर्श नहीं करता है। फिर वो क्या करते हैं, जो लैंडलॉर्ड होते हैं, जो मालिक होते हैं, उनको देते हैं, ठीक है। लेकिन मालिक खाते हैं, फिर मतलब कोई बोल देता है कि मतलब ये छोटे जात का है, ठीक है, मत खाओ। इसी प्रकार से जो भेदभाव है यहाँ पर लिखा गया है और वही चीज़ यहाँ पर देख लीजिए, साफ साफ दिया गया है। क्या है कि Bama was in the third standard and she used to walk from her school to her home. यहाँ पर बामा क्या है तो तीसरी क्लास में पढ़ने वाली एक लड़की है, वह मतलब टहलते टहलते अपने स्कूल से घर आ रही थी। One day she saw an क्या है elderly man carrying a small packet that contained some क्या है ईटेबल्स, ठीक है। मतलब क्या करता है वह एक दिन जब आ रही थी तो उनसे मतलब कोई एक बड़े व्यक्ति को देखता है जो हाथ में एक मतलब छोटे थैले में कोई मतलब खाने का सामान लेके जा रहा है। He held the packet by its string without touching it and extended it to the क्या landlord who opened it and began to eat, ठीक है। मतलब एक्चुअल में जो आदमी था वो केवल केवल डोरी पकड़े हुए था, उसको स्पर्श नहीं कर रहा था और वो लैंडलॉर्ड के आगे बढ़ा, उसको दिया तो लैंडलॉर्ड भी उसको ओपन किया और खाना शुरू किया। She thought it was something funny but क्या है अन्नान हर एल्डर ब्रदर। वह सोचा कि ये तो आदमी फनी है, चलो भाई कुछ तो खाने को यहाँ पर मिला। और अन्नान जो था ना वह लैंडलॉर्ड का बड़ा भाई था, वो क्या बोलता, told her that the man was not being funny and he was in fact from a low caste. देखिए यहाँ पर वो लो कास्ट मतलब नीचे जाति का है, because of which he couldn't touch the food packet. बात समझ में आ रहा है सर, क्योंकि वह मतलब डोरी को पकड़े हुए था। बस यहाँ पर ऐसा ही बोला जा रहा है, इसको आप समझ सकते हैं और अपनी कॉपी में नोट करिए। चलिए आगे देख लेते हैं। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर सत्रह, ठीक है, थोड़ा ऊपर हो गया, चलिए नीचे कर देते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए क्या है कि what was the basic tale of all the stories told by Jack to his daughter Jo. देखिए यहाँ पर एक जैक है, ठीक है, ये जो जैक है ना एक बहुत बड़े कहानीकार थे, अच्छा अच्छा कहानी ये सुनाते थे, खुद से बनाते थे, सुनाते थे, किनको, तो अपनी बेटी जो को, ठीक है। यहाँ पर देखिए क्या है कि जैक द्वारा अपनी बेटी को बताई गई सभी कहानियों की मूल कहानी क्या थी। देखिए sir, Jack was a good story teller, ठीक है, यानी कि जैक एक अच्छा कहानीकार था। He had mastered over this art, वह इस आर्ट में मतलब ये कहानी मतलब रचने में, कहानी बोलने में महारत हासिल थे, ठीक है, महारत थे। He could create new stories to in क्या है इंटरटेन हिज यंग गर्ल। वो मतलब खुद से ही स्टोरीज यानी कि कहानियाँ को क्रिएट करता था, किसके लिए, तो वो अपनी मतलब यंग गर्ल जो के लिए, ठीक है। He could create such stories that would appeal to her daughter and to maintain her interest in them. ठीक है, एक्चुअल में क्या बोला जा रहा है ये तो मैंने आपको बता दिया, वो अपनी युवा लड़की के मनोरंजन के लिए नई कहानियां बना सकता था। वह ऐसी कहानियां बना सकता था जो उसकी बेटी को आकर्षित करे और उस उनमें उसकी रुचि बनाए रखे। ठीक है, यहाँ तक तो हो गया। फॉर क्या है, instance the wizard's voice was one of Jack's own favourite effects. ठीक है, क्या है यहाँ पर उदाहरण के लिए जादूगर की आवाज़ जैक ने जैक के अपने पसंदीदा पसंदीदा प्रभावों में से एक थी। ठीक है, फिर आगे क्या है कि he could do it by shrinking his face and eyes and old people usually do. वो अपने चेहरे और आंखों को सिकोड़ कर ऐसा कर सकता था और आमतौर पर बूढ़े लोग करते थे। ठीक है सर, मतलब वो मतलब जब कहानी सुनाता था तो करामती भी थोड़ा कर देता था, जिससे क्या होता है और आनंद और आनंद आ जाता था। बस यहाँ पर यही चीज़ बताया गया है। आगे देखिए, आगे हमारा क्या है, जो अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एटीन, क्वेश्चन नंबर एटीन हम लोग देख लेते हैं, फिर आगे मिलेगा क्वेश्चन नंबर नाइनटीन और लास्ट क्वेश्चन होगा। क्वेश्चन नंबर एटीन क्या है कि व्हाई डिड डेरी, ठीक है, wish to go back to mister Lamb. ठीक है, क्या बोला कि डेरी श्रीमान लैम्ब के पास वापस क्यों जाना चाहता था। देखिए सर, जो यहाँ पर जो है ना डेरी, डेरी क्या है, लैम्ब के पास वापस जाना चाहता था, क्यों जाना चाहता था आपको बताना है। तो mister Lamb is an old man, जो मिस्टर लैम्ब था यानी श्रीमान लैम्ब एक वृद्ध व्यक्ति थे। He lost his one log in a bomb in a big house. उसने एक बड़े घर में बम में अपना एक लॉग खो दिया। He has a bit garden, उसके पास एक छोटा सा प्यारा सा बगीचा भी था। Derry gets into his garden not to steal or pick off apples. ठीक है, उसके पास थोड़ा सा बगीचा है, मैंने आपको बताया। डेरी अपने बगीचे में सेब चुराने या लेने नहीं जाता था, मतलब न तो उसका मतलब मकसद नहीं था कि सेब चुराएंगे या फिर सेब लेने नहीं जाता था। He likes the place and thinks nobody is inside it. ठीक है, वह जगह पसंद करता था, मतलब जो बगीचा था उसको पसंद करता था, वो सोचता है कि इसके अंदर कोई नहीं है। ठीक है, He gets into the Lamb's garden by scaling the garden wall. क्या है, स्टेट, क्या है, स्थितली। ठीक है, यहाँ पर क्या है कि वो चुपके से बगीचे की दीवार फांद कर मेमने के बगीचे में घुस जाता है। तो इस प्रकार से यहाँ पर दिया गया है। एक्चुअल में उसका मतलब अच्छा लगता था इसलिए वो जाता था। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन जो कि हमारा लास्ट क्वेश्चन है, शायद आपको वीडियो पसंद भी आया होगा। क्या है कि व्हाट वेर द क्या है options that Sophie was dreaming of after school, why does Jancy discourage her from having such dreams. क्या है, स्कूल के बाद सोफी किन विकल्पों का सपना देख रही थी, जानसी उसे ऐसे सपने देखने से क्यों हतोत्साहित करती है। देखिए यहाँ पर जो सोफी थी ना, उसका जो फर्स्ट चॉइस क्या था, मतलब बुटीक बनने का था, बुटीक। ठीक है, फिर वह उसका जो नेक्स्ट चॉइस क्या होता है, वह सोचता है कि नहीं भाई हम एक्ट्रेस बनेंगे या फिर फैशन डिजाइनर बनेंगे। तो ये हो जाएगा इसका complete right answer, note down कर लीजिए, बहुत ही सिंपल है। तो शायद आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो चलिए सर लाइक ठोकिए एकदम अच्छे तरीके से। अगर आपको सेट थ्री फोर फाइव का भी सोल्यूशन चाहिए तो नीचे कमेंट सेक्शन पे कमेंट करिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद।